कैसे भारत में अगर कोई नया क्षेत्र, कोई न्यू एरिया इंडिया में मर्ज होना है तो किसके पास अधिकार है? संसद, मतलब पार्लियामेंट के पास अधिकार है। फिर मैंने ये भी बताया था कि किस प्रकार से अगर कोई ऑलरेडी इंडिया का स्टेट है उसके नाम, क्षेत्र, सीमा में परिवर्तन करना है तो वो भी किसको अधिकार है? पार्लियामेंट को। और ये हमने पढ़ा था आर्टिकल 3 में। फिर मैंने बताया था वो एसके धर समिति, जेवीपी समिति, वो पोट्टू श्री रामुलु की हंगर स्ट्राइक, उसके बाद में उनकी डेथ, उसके बाद आंध्र प्रदेश का बनना, उसके बाद में फजल अली समिति, एंड फाइनली राज्य पुनर्गठन आयोग जो था उसका बनना। तो ये हम सब पढ़ चुके थे लास्ट क्लास में और आपको होमवर्क भी दिया था, याद है ना, होमवर्क दिया था। तो नेक्स्ट क्लास में आपका भाग 1 और भाग 2 जो आज मैं इस लेक्चर में कंप्लीट करूंगा, इन दोनों का आपका टेस्ट होगा। ठीक, जैसे मैंने बताया था टेस्ट हुआ करेगा और आपने प्रॉमिस किया था कि हाँ भैया हम टेस्ट देंगे। तो नेक्स्ट क्लास में इन दोनों भाग 1 और भाग 2 से मैं टेस्ट लूंगा। तो भाग 1 हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब जो भाग 2 है हमारे संविधान का भाग 2, वो है नागरिकता। तो पार्ट 2 नागरिकता मतलब सिटीजनशिप, ठीक है। और ये कहां से कहां तक है? ये है आर्टिकल 5 से लेके और 11 तक, ये बताता है नागरिकता। अच्छा, पहली बात, भारत में कैसी नागरिकता है? अगर हम ये देखें कि भारत में कैसी नागरिकता है तो भारत में है एकल नागरिकता। और एकल नागरिकता का प्रावधान हमने कहां से लिया है बताओ? इंग्लैंड के संविधान से। तो ये हमने लिया है इंग्लैंड के संविधान से। अब क्वेश्चन ये आता है एकल नागरिकता होती क्या है? सिंपल सी बात है, हमारे यहां पर राज्यों की कोई नागरिकता नहीं होती, केवल एक नागरिकता होती है, देश की नागरिकता। तो जहां पर राज्यों की, देखो जैसे अमेरिका है, अमेरिका में दोहरी नागरिकता है, वहां पर राज्यों की अपनी अलग नागरिकता है, देश की अपनी अलग नागरिकता है। मतलब अगर कोई अमेरिका के किसी राज्य जैसे कैलिफोर्निया में रहता है तो उसके पास दो आईडी कार्ड है। एक आईडी कार्ड शो करता है कि वो कैलिफोर्निया का रहने वाला है और एक आईडी कार्ड शो करेगा कि वो यूएस, यूनाइटेड स्टेट का रहने वाला है। तो दो नागरिकता है। प्लस अमेरिका में यह भी है कि अगर किसी के पास एक देश की नागरिकता है अमेरिका की, तो वो कनाडा की भी नागरिकता ले सकता है, मैक्सिको की भी ले सकता है, ये सब। इंडिया में ऐसा नहीं चलेगा। इंडिया में पहली बात तो एक नागरिकता है, केवल एक होती है देश की, राज्य की कोई नागरिकता नहीं होती। प्लस अगर हमारे पास भारत की नागरिकता है, ठीक है, तो हम किसी और देश की नागरिकता नहीं ले सकते। यह होता है नागरिकता और एकल नागरिकता, सिंगल सिटीजनशिप। और ये हमने कहां से बोरो की है, कहां से कॉपी की है? इंग्लैंड। इंग्लैंड में भी एकल नागरिकता होती है। फिर एक क्वेश्चन आता है और ये क्वेश्चन मुझे तुमसे पूछना है, नागरिकता वर्सेस राष्ट्रीयता, ये दोनों क्या होते हैं? नागरिकता मतलब सिटीजनशिप हो गया और राष्ट्रीयता का मतलब होता है नेशनलाइजेशन। तो सिटीजनशिप और नेशनैलिटी, इन दोनों में अंतर क्या? अच्छा पहले तो ये बताओ ये अलग एक ही है या अलग अलग है? अब मैंने लिखे हैं तो अलग अलग ही होंगे, ठीक है, लेकिन नॉर्मली ये दो अलग अलग शब्द होते हैं। नागरिकता का मतलब सिटीजनशिप होता है और राष्ट्रीयता का मतलब होता है नेशनैलिटी। क्या कोई व्यक्ति अपनी नागरिकता चेंज कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। अभी हम भारत के नागरिक हैं, अगर हम विदेश में जाना चाहें तो वहां की नागरिकता लेनी चाहे तो वहां की नागरिकता ले लेंगे। लेकिन ये जो होती है राष्ट्रीयता मतलब नेशनैलिटी, ये कभी चेंज नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? देखो एग्जाम्पल मानो कि हम अभी इंडिया में हैं, हम मान के चलो कि ऑस्ट्रेलिया में चले गए और ऑस्ट्रेलिया में काफी साल रहे और ऑस्ट्रेलिया की हमने नागरिकता ले ली, तो हम वहां पर क्या कहलाएंगे? हम वहां पर कहलाएंगे भारतीय मूल के, भारतीय मूल के मतलब इंडियन ओरिजिन के ऑस्ट्रेलियाई नागरिक। क्यों? क्योंकि हमारा जो मूल, हमारा जो ओरिजिन रहेगा वो तो हमेशा इंडिया रहेगा। तो इसीलिए जो नेशनैलिटी, राष्ट्रीयता होती है ये कभी चेंज नहीं होती। लेकिन नागरिकता तो जिस देश की नागरिकता लेना चाहे उसके ले सकते हैं। तो नागरिकता बदली जा सकती है, लेकिन जो ओरिजिन है, नेशनैलिटी, वो कभी चेंज नहीं हो सकती है। क्लियर? अब हम देखें, अच्छा पहले इसके थोड़े बहुत आर्टिकल्स, सारे आर्टिकल याद नहीं करने, टोटल आर्टिकल तो 460 प्लस है, इतने थोड़ी ना करने हैं, लिमिटेड आर्टिकल है जो हमें याद करने। तो हम आर्टिकल्स की बात करें तो ये है सबसे पहले आर्टिकल नंबर 5। आर्टिकल नंबर 5 ये कहता है कि भारत में जिस दिन संविधान लागू हुआ था तो संविधान लागू होने के समय भारतीयों को नागरिकता का मिलना। तो जिस दिन हमारा संविधान लागू हुआ था तो उस दिन हम ऑटोमेटिकली जो भी भारत में थे उस टाइम पे, बल्कि वो देखो उस टाइम जो भारत में थे लेकिन वो किसी और देश के नागरिक नहीं होने चाहिए। तो जिस दिन संविधान लागू हुआ उस समय भारत में जो भी व्यक्ति था और वो किसी और देश का नागरिक नहीं था, तो इसका मतलब वो भारत का नागरिक बन गया। तो आर्टिकल 5 ये कहता है संविधान लागू होने के समय, संविधान लागू होने के समय नागरिकता का मिलना, नागरिकता का प्राप्त होना। ठीक, तो ये लिखा हुआ है आर्टिकल नंबर 5 में कि जब संविधान लागू हुआ था तो लोगों को जो भारत में थे उनको भारत की नागरिकता मिल गई। ठीक है, इसके बाद आर्टिकल नंबर 6, आर्टिकल नंबर 6 ये कहता है कि आजादी के बाद जब हम बंटवारा हुआ था, पहले बंटवारा हुआ, उसके बाद आजादी मिली, हम आजाद हुए, हम स्वतंत्र हुए, तो ये कहा जाता है आर्टिकल 6 में कि स्वतंत्रता के बाद अगर कोई व्यक्ति पाकिस्तान से भारत आता है, पाकिस्तान से भारत आता है, अच्छा खुद समझो, बंटवारे के बाद कोई व्यक्ति पाकिस्तान से भारत आ गया है तो क्या उसे भारत की नागरिकता मिलनी चाहिए या नहीं? बिल्कुल मिलनी चाहिए। तो आर्टिकल नंबर 6 ये कहता है कि पाकिस्तान से भारत आने वाले व्यक्तियों को नागरिकता मिलना। तो ये कहा गया है इसमें। सिंपल आर्टिकल 6 ये कहता है कि बंटवारे के बाद, आजादी के बाद जो व्यक्ति पाकिस्तान से भारत आया है उस व्यक्तियों को भारत की नागरिकता मिलनी चाहिए। कैसे मिलनी चाहिए, क्या क्या शर्तें होंगी, अभी हम पढ़ेंगे कि भारत की नागरिकता किस किस प्रकार से ली जाती है। अभी केवल आर्टिकल 6 ये है, जो व्यक्ति पाकिस्तान से भारत आया है उसे भारत की नागरिकता मिलनी चाहिए। फिर आर्टिकल 7, आर्टिकल 7 क्या कहता है? अच्छा सिंपल है, बंटवारे के बाद अगर कोई व्यक्ति पाकिस्तान से भारत आएगा तो भारत से भी तो पाकिस्तान जाएंगे, तो जो व्यक्ति भारत से पाकिस्तान चला गया उसकी भारत की नागरिकता खत्म हो जाएगी। तो आर्टिकल नंबर 7 ये कहता है कि भारत से पाकिस्तान जाने वाले व्यक्तियों की नागरिकता, व्यक्तियों की नागरिकता का अंत। ठीक है, तो आर्टिकल नंबर 6 क्या कहता है कि जो बंदे पाकिस्तान से भारत आ गए हैं, ठीक है, उनको भारत की नागरिकता मिलनी चाहिए। आर्टिकल 7 उल्टा है, भारत से कोई व्यक्ति पाकिस्तान में चला गया है तो उसकी नागरिकता का जो है वो अंत हो जाएगा। तो ये तीन इसके मोस्ट इंपोर्टेंट आर्टिकल है, 5, 6 और 6, मतलब 5, 6 और 7। अब तुम कहोगे केवल इतने ही पढ़ने हैं, एक और पढ़ना है, एक और पढ़ना है, और वो है आर्टिकल 11, और इस पर मोस्ट इंपोर्टेंट लगाना। आर्टिकल नंबर 11 ये कहता है कि भारत में जो नागरिकता के संबंधित कुछ भी कानून बनाने हैं, नागरिकता से संबंधित कुछ भी कानून बनाने हैं, नए कानून बनाने हैं या ऑलरेडी जो कानून है उसमें कुछ चेंज करना है, उसमें कुछ अमेंडमेंट करना है, तो ये अधिकार केवल संसद के पास है। तो संसद नागरिकता से संबंधित कानून बना, आज गलती बहुत हो रही है, हाँ, बना सकती है। ठीक है, तो आर्टिकल 11 ये कहता है कि नागरिकता से संबंधित जो भी कानून बनेंगे, कुछ भी कानून बनना है या ऑलरेडी जो कानून है उसमें कुछ अमेंडमेंट करना है, तो वो अधिकार केवल एक के पास है, और किसके पास है? संसद। इसका मतलब जो राज्य है ना, जो राज्य सरकारें हैं, वो नागरिकता से संबंधित कोई कानून नहीं बना सकती। सिटीजनशिप, किसी व्यक्ति को नागरिकता देनी है, ठीक है, नागरिकता के कुछ भी नए प्रावधान जोड़ने हैं, ये अधिकार केवल एक के पास है, और किसके पास है? संसद के पास है। क्लियर? अब देखो, संसद ने इसी आर्टिकल 11 का यूज करके देखो, आर्टिकल 5 ये कहता है संविधान लागू होने के समय नागरिकता का प्राप्त होना, ठीक है। लेकिन मान के चलो कि संविधान लागू हो गया, उसके बाद कोई व्यक्ति भारत का नागरिक बनना चाहता है, तो नियम तो बनाने पड़ेंगे, ठीक। तो भारत में नागरिकता से संबंधित जो कानून आया है, एक ही कानून आया है, और उसी में ही अमेंडमेंट, उसी में संशोधन होने लगते हैं। तो क्वेश्चन अगर आए कि भारत में नागरिकता से संबंधित एकमात्र कानून कौन सा है, तो वो है भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955। मतलब भारत में नागरिकता देनी है, नागरिकता लेनी है, किसी से नागरिकता छीननी है, इसके लिए केवल एक ही बार कानून आया है, और यह कानून आया था 1955 में। ठीक है, वैसे तो आपको पीडीएफ मिल ही जानी है, लेकिन अगर पीडीएफ नहीं मिलती है तो इसका अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें, मतलब ये क्या है कि याद करने में आसानी हो जाती है, क्योंकि मैं आसान भाषा में आपको लिखवाता हूं ना, केवल इसीलिए। हो गया। नेक्स्ट अगर हम देखें तो नेक्स्ट में अभी केवल मैंने इतना ही बताया। डन, ठीक है। अब बात करते हैं ये जो भारतीय नागरिकता अधिनियम है इसके बारे में डिटेल्स में। तो क्वेश्चन ये आता है कि भारत में नागरिकता देनी है या लेनी है, इसके लिए कौन सा कानून है? तो इसके लिए है भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955। ठीक है। अब क्वेश्चन आता है कि भारत में नागरिकता लेने के टोटल कितने प्रकार होते हैं, कितने टाइप से भारत की नागरिकता ली जा सकती है, और कितने ऐसे प्रकार हैं जिससे भारत की नागरिकता का अंत हो सकता है। तो भारत की नागरिकता लेने के 5 प्रकार हैं, और भारत की अगर नागरिकता का अंत करना है तो इसके 3 प्रकार हैं। तो मैं ये कहूं कि भारत की नागरिकता लेनी है भारतीय नागरिकता लेने के प्रकार, भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के या लेने के प्रकार, कौन कौन से टाइप्स हैं कि जिससे इंडिया की जो सिटीजनशिप है वो ली जा सकती है। तो सबसे पहला है जन्म से, बाय बर्थ, जन्म से। सिंपल है, किसी बच्चे का जन्म भारत में हुआ, ठीक है, किसी बच्चे का जन्म भारत में हुआ तो उसे भारत की नागरिकता मिल जाएगी। ऐसा है? पूरी तरीके से सही नहीं है। जैसे एग्जाम्पल, अब भारत में आईपीएल वगैरह होते हैं और इसी साल जो है वर्ल्ड कप भी होने वाला है, 50 ओवर का वर्ल्ड कप होने वाला है इंडिया में। अब कोई विदेश से कोई प्लेयर था, उसकी वाइफ जो थी वो प्रेग्नेंट थी, तो प्लेयर आया तो उनकी वाइफ भी आ गई इंडिया में और यहीं पर उनकी वाइफ की डिलीवरी हो गई, उन्होंने एक बच्चा पैदा हो गया। तो उनका बच्चा भारत में पैदा हुआ है, लेकिन वे दोनों जो है वो इंग्लैंड के रहने वाले हैं। तो क्या उस बच्चे को भारत की नागरिकता मिल जाएगी? क्यों? क्योंकि उसका जन्म भारत में हुआ है। बताओ, नहीं मिलेगी। ये बात है कि उस बच्चे का जन्म भारत में होना चाहिए, प्लस जन्म के समय उसके माता या पिता में से कोई एक भारतीय होना चाहिए। दोनों हो तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन एक भी हो तो काम चल जाएगा। तो जन्म से का मतलब है कि बच्चे का जन्म भारत में होना चाहिए, प्लस उसके माता या पिता में से कोई एक जो है वो भारतीय होना चाहिए। तो अगर ये होगा, एक हो या दोनों, माता पिता दोनों, तो बढ़िया ही है। इसका मतलब क्या है, हम सबको जो भारत की नागरिकता मिली है इसी प्रकार से मिली है, जन्म से, कि हमारा जन्म इंडिया में हुआ और हमारे मम्मी पापा दोनों भारतीय हैं, तो इसलिए हमें भारत की नागरिकता मिल गई। तो ये हो गया जन्म से। दूसरा होता है वंश से, ठीक, वंश से। वंश का मतलब है कि जैसे एग्जाम्पल, दो इंडियन कपल हैं, अमेरिका में जॉब करते हैं, ठीक, भारत के नागरिक हैं, अमेरिका में केवल वीजा पे रह रहे हैं और वहां पर जो है वो जॉब कर रहे हैं। हुआ क्या, वहां पर अमेरिका में उनकी जॉब लग रही है, उन्होंने शादी की और वहीं पे उन्हें बच्चा हो गया, ठीक है। तो उनके बच्चे का जन्म हुआ है अमेरिका में, तो क्या उसे अमेरिका की नागरिकता मिल जाएगी? अमेरिका की नागरिकता तब मिलेगी जब उसके माता या पिता में से कोई एक अमेरिका का हो, लेकिन माता पिता तो दोनों भारतीय हैं। तो इसमें क्या है, बच्चे का जन्म विदेश में हुआ हो, लेकिन विदेश में हुआ हो भले ही, लेकिन उसके माता या पिता में से कोई एक भारतीय हो या दोनों भारतीय हो, तो उसे वंश से नागरिकता मिल जाएगी, क्योंकि वो भारतीयों का वंश है। तो जन्म और वंश ये लगभग एक ही तरीका है, बस अंतर क्या है, जन्म में उस बच्चे का जन्म होना चाहिए भारत में और वंश में उस बच्चे का जन्म होना चाहिए विदेश में। लेकिन कंडीशन क्या है, माता या पिता में से कोई एक भारतीय हो या फिर दोनों भारतीय हो तो काम चल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। तीसरा है रजिस्ट्रेशन, पंजीकरण।
तीसरा है पंजीकरण मतलब रजिस्ट्रेशन। जैसे एग्जांपल, कोई व्यक्ति किसी दूसरे देश का रहने वाला है, ठीक है, दूसरे देश का रहने वाला है और उसे भारत की नागरिकता लेनी है, तो पहले उसे अपने देश की नागरिकता छोड़नी पड़ेगी। तो उस व्यक्ति ने वो अपने देश की नागरिकता छोड़ेगा, उसके बाद वो भारत में रजिस्ट्रेशन करेगा, रजिस्ट्रेशन पंजीकरण करेगा नागरिकता लेने के लिए होम मिनिस्ट्री, गृह मंत्रालय के पास। उसके बाद उसे परमानेंट रेजिस्टेंस मिल जाएगा इंडिया में, मतलब नागरिकता नहीं मिलेगी लेकिन वो भारत में रह सकता है। हमें देखना पड़ेगा ना, ऐसा थोड़ी ना हो कि किसी भी देश का कोई बंदा आ जाएगा और हम तूने उसने सुबह रजिस्ट्रेशन किया और शाम को अपनी नागरिकता दे दी, क्या पता वो अपने देश का जासूस और हमारे देश में जासूसी करने आया हो, इतनी आसानी से थोड़ी ना दे देंगे। तो न्यूनतम मिनिमम 5 से 6 साल, 7 साल भी लग जाते हैं पंजीकरण से नागरिकता प्राप्त करने में। तो पंजीकरण कर दिया है, इसके बाद में उसे इंडिया में रहना पड़ेगा, अधिकार वधिकार कुछ नहीं मिलेंगे उसे कि जी नौकरी का अधिकार, सरकारी नौकरी वो कर सकता है, जमीन खरीद सकता है, वोट कर सकता है, ऐसा कुछ नहीं कर सकते हैं। लेकिन वो क्या है कि भारत में रह सकता है। तो इस प्रकार से पंजीकरण, पंजीकरण का सिंपल मतलब किसी दूसरे देश का नागरिक है, अपने देश की नागरिकता छोड़ दी, इंडिया की नागरिकता लेना चाहता है, तो उसने पंजीकरण कर दिया, और पंजीकरण अगर कर दिया तो उसके 5 से 6 7 साल के बाद में उसे भारत की नागरिकता मिल जाएगी। क्लियर। नेक्स्ट है नंबर 4, भूमि अर्जन, लैंड एक्वायर्ड या भूमि अर्जन से। भूमि अर्जन से, अच्छा भूमि अर्जन से का मतलब क्या है, जरा ये लास्ट क्लास का याद करो। लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था सिक्किम पहले अलग देश हुआ करता था और अब वो भारत का पार्ट बन गया है। तो जब 1974 में सिक्किम को भारत का पार्ट बनाया गया तो केवल हमने सिक्किम की जगह ले ली और जो उसमें लोग रहते थे उन्हें भगा दिया कि जी हमें तुम नहीं चाहिए, हमें तो केवल सिक्किम के क्षेत्र चाहिए। ऐसा थोड़ी ना होता है। जब सिक्किम भारत का पार्ट बना तो जो सिक्किम के नागरिक थे अब वो भारत के नागरिक हो गए। तो यही कहता है भूमि अर्जन कि किसी भी नए क्षेत्र को अगर भारत में मिलाया जाएगा तो उसमें रहने वाले जो लोग हैं वो ऑटोमेटिकली इंडियन हो जाएंगे। जैसा एग्जाम्पल नेपाल है, नेपाल अलग देश है। फ्यूचर में अगर नेपाल कभी भारत में मिलता है तो जिन्हें आज हम नेपाली कहते हैं वो सब कौन हो जाएंगे? इंडियन। क्योंकि जब नेपाली भारत का हो चुका है तो जो उसके लोग हैं वो भी भारतीय हो जाएंगे। तो ये होता है भूमि अर्जन, मतलब लैंड एक्वायर्ड, कि किसी लैंड को अगर एक्वायर्ड किया जाता है तो उसमें रहने वाले जो लोग हैं वो ऑटोमेटिकली इंडियन हो जाएंगे। तो ये है नागरिकता लेने का चौथा प्रकार। नेक्स्ट अगर हम देखें नंबर 5, जो नंबर 5 है यह है देशीयकरण। यह है देशीयकरण। अच्छा देशीयकरण ये क्या है? देशीयकरण का ये मतलब है कि अच्छा आपने एक शब्द सुना होगा रिफ्यूजी, रिफ्यूजीज होते हैं। रिफ्यूजीज का मतलब ये समझ लो कि जैसे किसी देश में युद्ध चल रहा है, युद्ध चल रहा है तो वहां पे कुछ लोग अपनी जान बचा के हमारे देश में आ गए। हमारे देश ने उन लोगों को ऑफिशियली एक्सेप्ट कर लिया, जगह दे दी कि हाँ तुम एक परेशान मुल्क से आए हो जहां पर युद्ध चल रहा है, तो हम आपको रहने के लिए जगह दे रहे हैं। तो कैंप बना दिए जाते हैं, रिफ्यूजीज वगैरह वहां रहते हैं, तो वो रिफ्यूजीज होते हैं। कुछ बंदे क्या होते हैं, उनके देश में कुछ भी चल रहा है और वो इलीगल रूप से इंडिया में आ जाते हैं, उन्हें कुछ नहीं मिलता। इलीगल रूप से अगर आओगे तो गिरफ्तारी होगी, तो जेल में जाओगे, लेकिन रिफ्यूजीज को सुविधाएं मिलती है, कैंप मिलते हैं, उन्हें खाना वाना सब वहां पर दिया जाता है। तो देशीयकरण ये कहता है कि अगर कोई व्यक्ति, ठीक, रिफ्यूजीज के तौर पर पिछले 12 सालों से, मतलब 11 साल से, ठीक है 11 साल से तो रह रहा है, लेकिन पिछले एक साल से तो लगातार रह रहा है, तो 11 सालों से अगर वो इंडिया में रह रहा है, इंडिया में रह रहा है तो उसे हर रीति रिवाज हो गया। पिछले 11 सालों से अगर वो इंडिया में रह रहा है तो नॉर्मली हर चीज जो है उसे भारत की पता है, भारत के कल्चर, भारत के फंक्शन, भारत के फेस्टिवल, हर चीज उसे पता चल गई है। तो उसका एक प्रकार से देशीकरण हो गया, वो देश का हो गया है, तो उसे देशीयकरण से भारत की नागरिकता मिल जाती है। तो अगर कोई व्यक्ति पिछले 11 सालों से कोई रिफ्यूजी बन के बैठा हुआ था यहां पर, रिफ्यूजीज का मतलब होता है लीगली वो इंडिया में आया, तो अगर वो भारत में आ गया तो उसे जो भारत की नागरिकता मिलेगी वो मिलेगी देशीयकरण द्वारा। ठीक, तो ये 5 तरीके होते हैं भारत की नागरिकता प्राप्त करने के। इसमें पता है डेट भी मेंशन होती है काफी बार, लेकिन यकीन मानो कि आप जब बहुत बड़े एग्जाम्स देंगे, जैसे सिविल सर्विस वाले एग्जाम देंगे, तो इनमें डेट्स आती है, इनमें डेट नहीं आती। पिछले साल के कोई भी आप क्वेश्चन पेपर उठा के देख लेना। ठीक, तो ये जन्म से, वंश से, पंजीकरण से, भूमि अर्जन से, देशीकरण से, सारा समझ में आ गया। अब बात करते हैं, आपने शायद पढ़ा होगा, पढ़ा क्या होगा ये तो खुद देखा होगा, 2019 में नागरिकता संशोधन बिल आया था, एक कानून आया था जिसको लेके दिल्ली में कितना हंगामा हुआ था कि जी नागरिकता छीनी जा रही है, उसको भी तो पढ़ना है। अच्छा, कानून कब आया था? 1955। नागरिकता से संबंधित केवल एक ही कानून है, 1955, इंडियन सिटीजनशिप एक्ट 1955। उसमें चेंजेस होते रहते हैं, तो 2019 वाला जो चेंज था उसे पढ़ते हैं, क्या है? भारतीय नागरिकता एक्ट अधिनियम 1955। इसमें जो है एक संशोधन किया गया, इसमें जो है एक संशोधन किया गया, और ये जो संशोधन किया गया था ये एक तरीके से ये मानो कि ये कहा गया कि जो बंदे, एक सेकंड रुकिएगा जरा पानी पी ले, गला अब तक ठीक नहीं हुआ है।
देखो ये जो संशोधन हुआ ये हुआ 2019 में, और 2019 में ये अच्छा किसमें हुआ, ये जो देशीयकरण है ना ये वाला, इसमें हुआ संशोधन। ये कहा गया इसमें कि भारत के जो तीन पड़ोसी देश हैं, एक तो बांग्लादेश, एक पाकिस्तान और एक अफगानिस्तान, ठीक, ये जो तीन देश हैं, इन तीन देशों से छह धर्मों के लोग, इन तीन देशों से छह धर्मों के लोग अगर इंडिया में आते हैं तो देशीयकरण के माध्यम से नॉर्मली कितने सालों में भारत की नागरिकता मिलती है? 11 वर्षों में। लेकिन यह कहा गया कि इन तीन देशों से छह धर्मों के लोग अगर इंडिया में आते हैं तो उन्हें नागरिकता 5 साल में ही मिल जाएगी। तो यह सुधार कर दिया गया। अच्छा, वे छह धर्म कौन से थे? हिंदू, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध और पारसी। ठीक, 1 2 3 4 5 6। यह कहा गया कि इन छह धर्मों के लोग अगर इंडिया में आते हैं तो इन लोगों को केवल 5 वर्ष में नागरिकता मिल जाएगी। ठीक है, और ये कानून, अच्छा असली में ये कानून पास हुआ था 2019 में, लेकिन आया कब था? 2015 में। तो ये कहा गया कि 5 साल, इसका मतलब 2019 में आया है तो 5 साल पहले, इसका मतलब 2014 से पहले पहले के जो भी व्यक्ति आए हैं उन सबको इस नए कानून से भारत की नागरिकता मिल जाएगी। बहुत हंगामा किया गया था ना कि जी नागरिकता का खत्म हो जाएगा, नागरिकता छीनना चाहते हैं। नागरिकता छीनने से तो कोई संबंधित ये बात है ही नहीं, ये तो नागरिकता देने से संबंधित बातें हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन आता है यही छह धर्म क्यों, मुस्लिम्स भी तो हैं। सरकार ने पता है बहुत सारे भारतीयों जो वैज्ञानिक कह रहा हूं, वैज्ञानिक तो बहुत बढ़िया हैं, वकील, जो बहुत सारे जो वकील हैं उन्होंने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट में केस कर दिया कि जी इन छह धर्मों को तो आप केवल 5 साल में नागरिकता दे रहे हो और इन तीन देशों से अगर मुस्लिम आते हैं तो उन्हें आप 11 सालों में दे रहे हो, तो समानता का अधिकार कहां हुआ, राइट टू इक्वालिटी, क्योंकि भारत तो समानता इक्वालिटी का अधिकार देता है, तो इक्वालिटी कहां पे हुई? तो सरकार ने यह तर्क दिया कि अगर हम बात करें इन तीन देशों में, तो जब से ये देश बने हैं, आजाद हुए हैं मतलब, तो तब से यहां पर जो मेजोरिटी है वो मुस्लिम्स हैं और उनकी संख्या लगातार बढ़ रही है। ठीक है, लेकिन ये जो माइनॉरिटीज हैं इनकी संख्या बहुत कम हो रही है, लगातार कम होती जा रही है। तो यहां पर इन तीन देशों में इन छह धर्मों के जो लोग हैं वो ज्यादा परेशान हैं, तो अगर ये भारत में आते हैं तो इन्हें भारत की नागरिकता मिलनी चाहिए। लेकिन अगर हम इनसे कंपेयर करें हमारे इंडिया को, तो हमारे इंडिया में 1947 के बाद से लगातार जो माइनॉरिटीज हैं, माइनॉरिटीज की जनसंख्या बढ़ रही है, लेकिन इन तीन देशों में माइनॉरिटीज की संख्या कम हो रही है। और सिंपल है, जनसंख्या कम हो रही है तो वो वहां पर ठीक से नहीं रह रहे हैं या उन पर अत्याचार हो रहा है। इसीलिए कहा गया कि इन छह धर्मों के लोगों को तो भारत की नागरिकता 5 साल में मिल जाएगी, और जो इन तीन देशों से, बाकी किसी भी देश से या इन तीन देशों से अगर मुस्लिम्स भी आते हैं तो नागरिकता देने से मना नहीं कर रहे हैं, बस उन्हें नागरिकता मिलेगी 11 साल में। तो यह संशोधन था 2019 में। और किस कानून में संशोधन था? 1955, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 में। क्लियर है? नेक्स्ट अगर हम देखें, 5 तरीके पढ़ लिए भारत की नागरिकता प्राप्त करने के। अब हम देखेंगे भारत की नागरिकता खत्म होने का। भारत की नागरिकता खत्म होने के प्रकार। ठीक है, तो भारत की नागरिकता कितने तरीके से खत्म हो सकती है? तो भारत की नागरिकता जो है ना वो थ्री टाइप्स, मतलब भारत की नागरिकता जो है वो तीन प्रकार से खत्म हो सकती है। सबसे पहला क्या है? सबसे पहला तरीका यह है कि उस व्यक्ति ने नागरिकता का परित्याग कर दिया। मतलब अगर किसी व्यक्ति ने अपने आप भारत की नागरिकता छोड़ दी है तो पहला तरीका है परित्याग। ठीक, पहला तरीका है परित्याग। जैसा एग्जाम्पल, कोई व्यक्ति अमेरिका में रहता था, मान के चलो, मतलब इंडियन नागरिक था, वीजा पासपोर्ट लिया, अमेरिका में जाके जॉब कर रहा है। उसने क्या सोचा कि अमेरिका के लाइफ स्टाइल भारत की लाइफ स्टाइल से बढ़िया है, तो मुझे वहां का नागरिक बन जाना चाहिए, यहाँ पे ज्यादा ग्रोथ हो सकती, कुछ भी वो सोच सकता है। लेकिन उसने ये सोचा कि मैं अमेरिका की नागरिकता तब ले सकता हूं जब मैं भारत की नागरिकता छोड़ूंगा, क्योंकि भारत में क्या है, सिंगल सिटीजनशिप है। तो उसने अपनी मर्जी से भारत की नागरिकता छोड़ी और अमेरिका की नागरिकता ले ली, भारत की नागरिकता छोड़ के अमेरिका की नागरिकता ले ली। तो इसका मतलब उसने अपनी मर्जी से नागरिकता छोड़ी है। तो ये नागरिकता छोड़ने का या खत्म करने का या नागरिकता खत्म करने का पहला अधिकार होता है, जिसे कहा जाता है परित्याग। ठीक है, दूसरा क्या तरीका होता है कि एग्जाम्पल मानो उसी व्यक्ति का कि उस व्यक्ति ने यह सोचा कि देखो मैं अमेरिका में रह रहा हूं, अमेरिका में दोहरी नागरिकता है, तो मैं अमेरिका की नागरिकता तो ले सकता हूं, लेकिन मैं भारत की नागरिकता छोड़ता नहीं हूं। भारत में किसी को क्या पता चलेगा कि मैंने अमेरिका की नागरिकता ले ली। तो यह है कि उसने भारत की नागरिकता नहीं छोड़ी और भारत की नागरिकता बिना छोड़े उसने अमेरिका की नागरिकता ले ली, तो अमेरिका में तो ये चल जाएगा। लेकिन जैसे ही हमें पता चलेगा भारत सरकार को कि उसने बिना भारत की नागरिकता छोड़े नागरिकता ले ली है, तो क्या उसकी नागरिकता बचेगी? खत्म कर दी जाएगी। तो उसकी नागरिकता जो है वो खत्म हो जाएगी। लेकिन नागरिकता तो खत्म हो गई, लेकिन उस पर कुछ केस भी चलेगा। खुद सोचो, उसने बिना बताए भारत की नागरिकता ले ली है, मतलब भारत की नागरिकता, अमेरिका की नागरिकता ले ली है बिना बताए, तो क्या उसे केस वेस चलेगा? कोई एक छोटा सा केस चलेगा, बहुत छोटा सा। आपने नाम सुना होगा IPC, Indian Penal Code. Indian Penal Code का एक सेक्शन है 124A। समझ रहे हो क्या कह रहा हूं मैं? देशद्रोह, देशद्रोह तो किया है उसने, सिंपल, उसने हमारे संविधान का उल्लंघन किया है, तो एक छोटा सा केस लगेगा देशद्रोह का, है ना, ठीक है। तो उस पर देशद्रोह का केस लगेगा, है ना। मतलब भूल से भी अगर वो एक बार भारत आ गया तो कई सालों के लिए जेल में गया वो, ठीक। तो यह है दूसरा तरीका कि उसने क्या किया है कि उससे नागरिकता छीनी गई है, भारत सरकार ने उसकी नागरिकता अंत की है। तो यहां पर लिख सकते हैं पहली बार तो उसने मर्जी से छोड़ी थी, दूसरा है नागरिकता का अंत, ठीक है। एक और तरीका क्या है कि तीसरा जो तरीका है कि एक व्यक्ति था जो किसी दूसरे देश का नागरिक था, उसने फर्जी डॉक्यूमेंट्स लगा के उसने भारत की नागरिकता ले ली। जैसे रजिस्ट्रेशन से उसने फेक डॉक्यूमेंट लगाए और उसने भारत की नागरिकता ले ली, या देशीयकरण से, मतलब कोई और किसी और देश का नागरिक था, फर्जी तरीके से उसने भारत की नागरिकता ले ली। प्लस कोई ऑलरेडी पहले से भारतीय था, जन्म से भारतीय था, लेकिन वो क्या है, वो आतंकवादी गतिविधियों में शामिल हुआ और देश को नुकसान कराने का, देश की जो हमारी यूनिटी है, अखंडता है, उसे खत्म करने का प्रयास किया गया, देश के खिलाफ काम किया, शत्रुओं की युद्ध के टाइम पे दुश्मनों की मदद की, तो उससे भी भारत की नागरिकता छीनी जा सकती है। तो यहां पर तीसरा होता है नागरिकता का छीनना। तो यह है नागरिकता का छीनना। तो सिंपल नागरिकता लेने के 5 प्रकार थे, जन्म से, वंश से, पंजीकरण से, इसके बाद देशीयकरण से, इसके बाद भूमि अर्जन से। 5 तरीके हो गए। मैं बात करूं नागरिकता का अंत, नागरिकता खत्म कैसे हो सकती है? सबसे पहली बात परित्याग, कि उस व्यक्ति ने, एक व्यक्ति ने अपने आप नागरिकता छोड़ दी। दूसरा तरीका है नागरिकता का अंत किया, कि उसने बिना बताए किसी दूसरे देश की नागरिकता ले ली, तो उसकी नागरिकता हम खत्म कर देंगे। तीसरा है किसी व्यक्ति ने गलत तरीके से गलत डॉक्यूमेंट लगा के भारत की नागरिकता ली, या कोई भारतीय नागरिक आतंकवादी गतिविधि में शामिल पाया गया, या युद्ध के समय वो शत्रुओं की मदद करता हुआ पकड़ा गया, तो उसकी भी नागरिकता छीन ली जाएगी। तो ये है नागरिकता से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट, ठीक। अब हम बात करते हैं इससे, पता है ऊपर ऊपर से थोड़ी ना पढ़ना है, डिटेल्स में पढ़ना है ना, क्योंकि ये तो सब ज्ञान किताबों में पढ़ा हुआ है, किताबों में लिखा हुआ है। इसके लिए आप अपना इंपॉर्टेंट समय थोड़ी ना निकाल रहे हो, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ना है ना हमें।
एक्स्ट्रा क्या चीज है यहां पर आपको शायद पता होगा, प्रवासी भारतीय दिवस सुना है कभी इसके बारे में? प्रवासी भारतीय दिवस, इसी के बारे में पढ़ेंगे। अच्छा प्रवासी, अब तुम कहोगे क्या gk पढ़ा रहे हो, मतलब स्टेटिक पे आ गए हो? नहीं, प्रवासी भारतीय दिवस इसी से संबंधित है, नागरिकता से। कैसे संबंधित है अभी बताऊंगा। तो अगर हम बात करें प्रवासी भारतीय दिवस, ठीक है, एक क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा कि प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाते हैं। क्या क्या एक मिनट, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन हो जाएगा। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाते हैं? 9 जनवरी को मनाते हैं। क्वेश्चन है प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को मनाते हैं, लेकिन कब से, किस साल से प्रवासी भारतीय दिवस मनाना शुरू हुआ था? ठीक है, कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए इसका। प्रवासी भारतीय दिवस किस वर्ष से मनाना शुरू हुआ था? कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। ठीक, इतना टाइम तो बहुत है ना आंसर बताने के लिए। प्रवासी भारतीय दिवस किस साल से मनाना शुरू हुआ था? ओके, तो मैं आंसर बता देता हूं। मनाया जाता है 9 जनवरी को, लेकिन कब से? 2003 से। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से वापस भारत आए थे। ठीक है, तो इसीलिए 9 जनवरी को मनाया जाता है, लेकिन प्रवासी भारतीय दिवस मनाने की शुरुआत हुई थी 2003 से। अच्छा, 2003 से ही क्यों, ऐसा क्या हो गया 2003 में? तो पता है उस टाइम पे जो सरकार थी, अच्छा हम सबको पता है ना कि दुनिया में कोई भी ऐसा देश नहीं है जिसमें भारतीय ना हो, भले ही उस देश के नागरिक बन चुके हों, लेकिन उनका मूल, उनका ओरिजिन इंडिया का ही है। हर देश में फैले हुए हैं इंडियंस, और इंडियंस वहां पे कोई लेबर वगैरह का ऐसा काम नहीं करते, बहुत बड़े बड़े पद पर बैठे हुए हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया पोस्ट पे बैठे हुए हैं। तो हमने ये सोचा कि हमें अगर अपने देश की ग्रोथ करनी है तो हमें जो विदेशों में बैठे भारतीय है ना, उनकी मदद चाहिए। सिंपल, एक विदेश में बैठा भारतीय है, वो जो भी वहां पे पैसे कमा रहा है, हमें उसके पैसे नहीं चाहिए। सिंपल, वो अपने पैसे कहीं बैंक में इन्वेस्ट करेगा, कहीं शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करेगा, ये करेगा। तो हम उनको ये बताना चाहते हैं कि आप अपने पैसे भारत में इन्वेस्ट करिए। भाई आप कहीं और भी तो इन्वेस्ट कर रहे हो, अपने देश में इन्वेस्ट करो जो आपका मूल ओरिजिनल देश है, तो वहां पे इन्वेस्ट करोगे। तो सिंपल ये कहा हमने कि अगर हमें अपने देश की ग्रोथ करवानी है तो जो विदेशों में भारतीय बैठे हुए हैं ना, जो उस देश के नागरिक बन चुके हैं, उनकी हमें मदद चाहिए। तो हमें दिखाना पड़ेगा उन बंदों को कि भले ही तुम दूसरे देश के नागरिक बन गए हो, लेकिन तुम्हारा देश, तुम्हारा भारत तुम्हें भूला नहीं है, हम अब भी तुम्हें याद करते हैं। तो इसलिए 9 जनवरी 2003 को डिसाइड किया गया प्रवासी भारतीय दिवस। तो इस दिन फंक्शन होते हैं और विदेशों में जितने भी इंडियंस बहुत बड़े बड़े पद पर बैठे हुए हैं उन सबको इनवाइट किया जाता है इंडिया में और उन्हें सम्मानित किया जाता है। क्यों? क्योंकि उनसे हमें यह उम्मीद है कि वो भारत में क्या जो विकास हो रहा है, जो भारत का डेवलपमेंट हो रहा है, उसमें वो भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। और पता है इंडियन कम्युनिटी कितनी पावरफुल होती है, खुद सोचो।
अमेरिका में अब जो इंडियन कम्युनिटी है वो इतनी पावरफुल हो गई है कि अब वहां के जो राष्ट्रपति का इलेक्शन होता है वो भी स्पेशली भारतीय कम्युनिटी को कि ये इंडियन जो इतने सारे लोग हैं वो हमें जो है वोट करने लगे। बल्कि अमेरिका का एक राज्य है टेक्सास, टेक्सास को तो मिनी इंडिया कहा जाता है, इतने सारे भारतीय हैं वहां पर। ठीक, अच्छा एक और बात, जितने ज्यादा वहां भारतीय होंगे तो अगर मान के चलो कोई भारतीय अमेरिका का या किसी और देश का राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री बन गया, ठीक, तो खुद सोचो ना हमारे लिए कितनी अच्छी बात होगी। अच्छा ये समझना गर्व की बात होगी, गर्व की तो बात होनी ही होनी है, और क्या फायदा होगा। मान के चलो अमेरिका का कोई व्यक्ति है, जैसे अमेरिका के वाले ऋषि सुनक को लेते हैं, ऋषि सुनक इंडियन मूल के हैं लेकिन इंग्लैंड के नागरिक हैं और वो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री बन चुके हैं। तो अब हम उनसे ये उम्मीद कर सकते हैं कि इनके टाइम पे भारत और इंग्लैंड के रिलेशन बहुत अच्छे हो जाएंगे, और खासकर व्यापार। ये मत सोचना कि इंग्लैंड को गुलाम बना लेंगे अब इंडियन वहां पर पहुंच गया, ऐसा कुछ नहीं होगा। वो भले ही इंडियन मूल के हैं लेकिन नागरिक हैं इंग्लैंड के, उनकी जो प्रायोरिटी है वो उनका देश है, लेकिन क्योंकि वो भारतीय मूल के हैं तो उनका एक खास लगाव होगा भारत से और एक खास दुश्मनी होगी पाकिस्तान से और चाइना से। ये तो उम्मीद हम कर सकते हैं ना। तो यही है कि वे जो विदेशों में भारतीय बैठे हुए हैं उनकी अगर हमें हेल्प चाहिए तो पहले दिखाना पड़ेगा ना उन्हें कि तुम भले देश छोड़ के चले गए लेकिन हम तुम्हें भूले नहीं है। तो उस टाइम पे केंद्र सरकार ने क्या किया था, केंद्र सरकार ने एक व्यक्ति थे लक्ष्मीमल सिंघवी, ठीक है, उन व्यक्ति का नाम था लक्ष्मीमल सिंघवी, इनकी समिति बनाई गई और इन्होंने अपनी रिपोर्ट पेश की। उसमें यही कहा कि जो विदेशों में भारतीय बैठे उनकी हेल्प लेनी है भारत की ग्रोथ में, तो उनके लिए एक स्पेशल डे रखना पड़ेगा कि हम सेलिब्रेट करेंगे और जो विदेशों में जो भी भारतीय हैं, ठीक, भारतीय मूल के हैं, उन्हें भारत में बुलाएंगे और एक तरीके से उन्हें सम्मानित किया जाएगा। तो इन्हीं की सिफारिश के आधार पर 9 जनवरी 2003 से क्या मनाना शुरू करने लगा, मनाया जाने लगा क्या, प्रवासी भारतीय दिवस। ठीक, इसके बाद जो विदेशों में बंदे बैठे हुए हैं, अब सिंपल उन्हें हम कुछ अधिकार देंगे ना, वरना वो भारत में क्यों आएंगे, वो तो अपने देश के नागरिक बन चुके हैं, उन्हें कुछ स्पेशल राइट्स, स्पेशल अधिकार देने पड़ेंगे ना। तो हुआ क्या, कार्ड बनाए गए, एक तो OCI card और एक PIU card, overseas Indian ये कार्ड बना, और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, ये दो कार्ड बनाए गए। इसका मतलब कि अगर कोई अमेरिका में व्यक्ति रहता है तो उसको OCI card मिल जाएगा, इसका मतलब वो भारत में आ सकता है, कितने भी दिन रह सकता है बिना वीजा के, बस उसका एक OCI card उसे दिखाना पड़ेगा और वो भारत में कितने दिन भी रह सकता है। तो ये दो प्रकार के कार्ड बनाए गए भारतीयों के लिए। भारत में आके वोट नहीं कर सकता है, भारत में आके सरकारी नौकरी नहीं कर सकता है, बस भारत में आके रह सकता है बिना वीजा के। तो ये हमने उन्हें अधिकार दे दिए। लेकिन जब 2014 में लोकसभा के इलेक्शन हुए और उसमें एनडीए जीती और एनडीए की एक पार्टी है बीजेपी, प्रधानमंत्री बने मोदी। तो नरेंद्र मोदी जब 2014 में जब वो अमेरिका गए थे, यूएन की समिट था ना, यूएन की मीटिंग थी, उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए गए थे वहां पर।
तो वहां पर जब उन्होंने मेडिसन स्क्वायर गार्डन में भाषण दिया था, जब भी ये जाते हैं तो विदेश में भाषण देते हैं, बहुत सारे भारतीय आते हैं, तो उनमें अमेरिका में कुछ लोगों ने लिया हुआ था ओसीआई कार्ड और कुछ को पीआईए कार्ड, लेकिन इसमें अलग अलग राहतें मिलती थी, इसमें कुछ ज्यादा अधिकार मिलते थे और इसमें कुछ कम मिलते थे। तो वहां पर लोगों ने यह कहा कि हम सब भारतीय मूल के हैं, तो हमें अंतर क्यों किया जा रहा है, किसी को ओसीआई कार्ड दिया जा रहा है, किसी को पीआईए कार्ड दिया जा रहा है, तो इन सबको एक ही कर दो। तो उन्हीं की बात मानी और नरेंद्र मोदी जी जो हमारे प्रधानमंत्री हैं, उस टाइम पे 2014 में वही अनाउंसमेंट कर दिया था कि हमारी सरकार पीआईओ और ओसीआई कार्ड को एक ही कर देगी। तो इसके बाद 2015 में पीआईओ और ओसीआई कार्ड को एक ही कर दिया गया। तो आज के टाइम पे एक ही कार्ड होता है, ये अलग अलग कार्ड नहीं होते। और क्योंकि अलग अलग नहीं होते आज के टाइम पे, तो इनकी डिटेल्स भी पढ़नी जरूरी नहीं है। बस सिंपल याद रखना है, दो कार्ड बनते थे पहले, ओसीआई और पीआईओ, और अब इन दोनों को मिला के एक ही कार्ड कर दिया गया। ठीक है, तो ये जो हमारा संविधान है, संविधान का भाग 2 नागरिकता, नागरिकता से संबंधित जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जितने भी हो सकते हैं ये सब हम कर चुके हैं। अब अगर मैं ये देखूं पार्ट 2 नागरिकता, नागरिकता हो गई। तो नागरिकता में हमारे देश में कैसी नागरिकता है? एकल नागरिकता है, सिंगल सिटीजनशिप है। और कहां से ली है हमने? इंग्लैंड से ली है। राष्ट्रीयता और नागरिकता, ये अंतर क्या होता है ये बता चुका हूं। राष्ट्रीयता खत्म हो सकती है, सॉरी नागरिकता खत्म हो सकती है, राष्ट्रीयता कभी खत्म नहीं हो सकती। इसके बाद में आर्टिकल 5, 6, 7 ये तीनों हमने पढ़े हैं। इसके बाद आर्टिकल 11 पढ़ा है कि नागरिकता से संबंधित जितने भी कानून बनेंगे कौन बनाएगी? हमारी संसद। राज्य सरकार इसमें कुछ नहीं कर सकती, जो भी करेगी वो करेगी केंद्र सरकार। इसके बाद में संसद ने एक कानून बनाया, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955। नागरिकता से संबंधित केवल ये कानून है, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 या 1955। फिर यह बताया कि भारत की नागरिकता लेने के प्रकार, भारत की नागरिकता 5 प्रकार से ली जा सकती है। कौन कौन सी? जन्म से, वंश से, देशीय सॉरी पंजीकरण से, फिर भूमि अर्जन से और फिर देशीयकरण से। बताया मैंने कि देशीयकरण जो 1955 का एक्ट है उसमें 2019 में संशोधन हुआ और यह कहा कि भारत के जो 3 पड़ोसी देश हैं, बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, इन 3 देशों से अगर इन 6 धर्म के लोग आते हैं तो इन्हें केवल 5 साल में भारत की नागरिकता मिल जाएगी। लेकिन वैसे देशीयकरण से कितने में मिलती है? 11 साल में, लेकिन इनको केवल 5 साल में मिल जाएगी, ये बताया। इसके बाद में भारत की नागरिकता अगर खत्म होती है तो उसके 3 प्रकार हैं। सबसे पहला है परित्याग, किसी व्यक्ति ने अपने आप ही भारत की नागरिकता छोड़ दी। दूसरा है नागरिकता का अंत, किसी व्यक्ति ने बिना भारत की नागरिकता छोड़े किसी दूसरे देश की नागरिकता ले ली तो उसकी नागरिकता को जो सरकार है, हमारी गवर्नमेंट है, उसकी नागरिकता को खत्म कर देगी। तीसरा है नागरिकता का छीनना, किसी व्यक्ति ने अगर गलत डॉक्यूमेंट लगा के या फिर भारत में किसी आतंकवादी का साथ देके या युद्ध के समय दुश्मनों का साथ दिया है तो भारत सरकार उसकी नागरिकता को खत्म कर देगी। तो ये 3 प्रकार है किसके? भारत की नागरिकता के खत्म होने के।
इसके बाद मैंने बताया प्रवासी भारतीय दिवस कब से मनाना शुरू होता है, 9 जनवरी 2003 से, और हर साल मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 9 जनवरी 1915 में गांधी जी, हमारे बापू जो गांधी जी हैं, वो दक्षिण अफ्रीका से वापस लौटे थे। तो प्रवासी भारतीय दिवस में जो विदेश में प्रवासी बसे हुए हैं, जो दूसरे देश के नागरिक बन चुके हैं, हम उन्हें इंडिया में इनवाइट करते हैं कि इंडिया की ग्रोथ में आप भी पार्टिसिपेट करिए, क्योंकि आप भी तो भारतीय हैं। तो उनमें हम यहाँ पर बुलाते हैं, उन्हें सम्मानित किया जाता है, अवार्ड दिया जाता है। बहुत सारे देशों के जो प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति है ना, वो भारतीय मूल के हैं, तो उन्हें भी यहाँ पर बुलाया जाता है। ठीक है। फिर इसके बाद में लक्ष्मीमल सिंघवी एक समिति बनाई जाती, इन्हीं समिति की सिफारिश पर क्वेश्चन आता है, प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी 2003 से मनाना शुरू किया गया, लेकिन किसकी सिफारिश पर? इनकी, लक्ष्मीमल सिंघवी, इनकी सिफारिश पर यह मनाना शुरू किया गया। और उसके बाद में इन्हीं के आधार पर कुछ जो विदेशों में भारतीय बसे हुए हैं उनको OCI और PIO card दिया जाता था, लेकिन 2015 में OCI और PIO card को एक ही कर दिया गया। अब ये दोनों केवल एक ही कार्ड है। ठीक है। और OCI overseas Indians, ठीक है, और PIO person of Indian origin. तो ये है एक तरीके से हमारे संविधान का भाग 2 नागरिकता। और इसमें अगर आपको कोई भी डाउट लगता है, कुछ भी, अभी तो डाउट होगा नहीं, लेकिन अगर कुछ भी डाउट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ठीक, तो जो भी आपकी होंगे उसे नेक्स्ट क्लास में खत्म करेंगे। और प्लस नेक्स्ट क्लास जो पॉलिटी की होगी उसमें मैं आपका भाग 1 और भाग 2 जो आज पढ़ाया है दोनों के टेस्ट लूंगा। और लास्ट क्लास में आपको सुनने के लिए भी दिया था ना, तो उसका टेस्ट ही होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और याद रखिएगा इसमें मैं टेस्ट जरूर लूंगा आपसे। ठीक, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, धन्यवाद।